लंडन की केट्रीना कैफ बॉलिवुड में काफी लंबा सफर तैकर चुकी हैं कैट के नाम कई हिट फिल्में दर्ज हैं कैट ने बॉलिवुड में जो मुकाम हसल किया है उसी के सब्मान में लंडन की Oxford University ने उन्हें लेक्चर देने के लिए इन्वाइट किया है फरवरी में Oxford में होने वाले एक सेमिनार में केटरीना बॉलिवुट को रिप्रेजन करेंगी केट को सेमिनार में स्टेज एंड स्क्रीन फिल्ड पर बोलने के लिए इन्वाइट किया गया है केटरीना के अलावा सेमिनार ओसकर रवाड बिनर हॉलिवुट अक्टर जेरिमी आइरिंस, रॉबिन राइट और अनाले ने मेकरोड भी हिस्सा लेंगे अक्सवोर्ड युनिवर्स्टी ने काटरीना कैफ के इंट्रोडाक्शन में बताया है कि वो बॉलिवुट की हाइस्ट पेड अक्टरसेज में से एक हैं जिनने एक था टाइगर और धूम थ्री के कारण पहचान मिली है कई सारे ब्रैंड्स के लिए मौडलिंग करने वाली कैट अपनी मा के चैरिटी ट्रस्ट रिलीव प्रजेक्ट इंडिया से भी जुड़ी हुई है जो कि भारत की महलाओं और बच्चों के उत्थान के लिए काम करती है आपको बता दें कि कैट इंडिनो सल्मान खान के साथ एक था टाइगर के सीकुल टाइगर जिन्दा है की शूटिंग में बजी है कैट की फिल्म जगा जासूस एप्रिल में रिलीज होगी जिसमें वो अपने एक्स बॉइफरिंड प्रिनबीर कपूर के साथ लीड रोल में नज़र आएंगी हाला कि पिछले दो साल कैट के करियर के लिए बहुत अच्छे नहीं रहे हैं लेकिन कैट के लिए आने वाला वक्त काफी अच्छा माना जा रहा है क्योंकि कैट पहले सल्वान और फिर शारुक के साथ नज़र आने वाली है